दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे फल की जो हमें कहीं भी प्राप्त हो सकता है। बात करने जा रहे हैं हम पपीता की। पपीता एक ऐसा फल है जो आपको कहीं भी आसानी से मिल जाएगा। अगर आपके घर के सामने कुछ ज़मीन है तो आप इसका पेड़ भी लगा सकते हैं। ये एक ऐसा फल है जिसे कच्चा होने पर भी इस्तेमाल में लाया जा सकता है। इसका छिलका बेहद मुलायम होता है जो आसानी से उतर जाता है। इसे काटने पर इसके भीतर कई छोटे-छोटे काले रंग के बीज होते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से ये एक बहुत ही फ़ायदेमंद फल है। कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी काफ़ी सहायक साबित होता है। पपीते में उच्च मात्रा में फाइबर मौजूद होता है, साथ ही ये विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होता है। अपने इन्हीं गुणों के चलते ये कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में काफ़ी असरदार है। अगर आप वज़न घटाने की सोच रहे हैं तो आप पपीते का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक मध्यम आकार के पपीते में 120 कैलोरी होती है। ऐसे में अगर आप वज़न घटाने की बात सोच ही रहे हैं तो अपनी डाइट में पपीते को ज़रूर शामिल करें। इसमें मौजूद फाइबर्स वज़न घटाने में काफ़ी मददगार होते हैं। रोग प्रतिरक्षा क्षमता बढ़ाने में भी काफ़ी सहायक होता है। अगर रोग प्रतिरक्षा क्षमता अच्छी हो तो बीमारियाँ दूर रहती हैं। पपीता आपके शरीर के लिए आवश्यक विटामिन सी की मांग को पूरा करता है। ऐसे में अगर आप हर रोज़ कुछ मात्रा में पपीता खाते हैं तो आपके बीमार होने की आशंका कम हो जाएँगी। ये आँखों की रोशनी बढ़ाने में भी काफ़ी मददगार साबित होता है। पपीते में विटामिन सी तो भरपूर होता ही है, साथ ही विटामिन ए भी पर्याप्त मात्रा में होता है। विटामिन ए आँखों की रोशनी बढ़ाने के साथ ही बढ़ती उम्र से जुड़ी कई समस्याओं के समाधान में भी कारगर साबित होता है। ये हमारे शरीर की पाचन तंत्र को भी सक्रिय रखने में सहायक रहता है। पपीते में कई पाचक एंजाइम्स होते हैं, साथ ही इसमें कई डाइटरी फाइबर्स भी होते हैं, जिसकी वजह से पाचन क्रिया सही रहती है। पपीते को हम अपने रोज़ के नाश्ते में भी शामिल कर सकते हैं, क्योंकि पपीते में जो भरपूर विटामिन्स पाए जाते हैं, जो कि हमारे शरीर के लिए काफ़ी अच्छे साबित होते हैं।